ये T Series कोई म्यूज़िक लेबल नहीं है, एक एबेटॉयर है, जहाँ म्यूज़िक का रोज़ बेरहमी से कत्लेआम होता है। नया कत्लेआम सामने आया है, Achcha sila diya तूने मेरे प्यार का का रीमेक। आइकॉनिक सॉन्ग है और इस गाने का T Series, बी प्राक, जानी, नोरा फातेही, राजकुमार राव जैसे लोगों ने मिल के खूब सत्यानाश किया है। I don't know what Rajkummar Rao is doing over here. अब किस तरह सत्यानाश हुआ है इस गाने का वो बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि T Series ये पहली बार नहीं कर रहा है, ये इतनी बार वो कर चुका है कि अब एक्सप्लेन करना जो है बड़ा बोरिंग हो गया है कि किस तरह से एक आइकॉनिक गाने का इन लोगों ने कत्लेआम किया है। वहाँ T Series में बैठे हुए लोग इतने इमेजिनेशन और विजन से खाली है और इसका सबूत वो लोग इतनी बार इतने अपनी क्रिएशन में दे चुके हैं कि अब क्या कहें। ये कत्लेआम तो खैर इसकी बात तो हो गई, मैं एक और कत्लेआम की बात करना चाहता हूँ, वो ये है कि नेटिज़न इस गाने को तो राइटफुली क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, मगर ओरिजिनल गाने का क्रेडिट सोनू निगम को दे रहे हैं। I am so damn shocked to find this that almost everyone is believing that Sonu Nigam is the original creator of this song. Sonu Nigam, Nikhil Vinay, इन लोगों को इस आइकॉनिक गाने का ओरिजिनल क्रिएटर माना जा रहा है। और ये आम पब्लिक ही नहीं, बड़े-बड़े यूट्यूबर्स जिनके बहुत सारे फॉलोअर्स हैं, वो लोग भी इसका क्रेडिट जो है वो सोनू निगम को दे रहे हैं। मतलब किसी को भी Ataaullah Khan के बारे में कुछ पता ही नहीं है। Ataaullah Khan इस गाने के ओरिजिनल क्रिएटर है और वो एक लेजेंड है और उस लेजेंड के बारे में किसी को पता ही नहीं है। Ataaullah Khan कौन है, क्या है, इसके बारे में जितने भी लोग म्यूज़िक में इंटरेस्ट रखते हैं उनको पता करना चाहिए। ये कोई बहुत मुश्किल बात नहीं है उनके बारे में पता करना, उनको प-, पता करना चाहिए और उनके म्यूज़िक को सुनना चाहिए। ये ऐसे आर्टिस्ट नहीं है जिनको ऐसे नज़रअंदाज किया जा सके। और मतलब अगर आप सही में कोई म्यूज़िक लवर है तो it is not affordable for you to forget Ataaullah Khan like this. तो खान साहब ने ये गाना जो है 1992 में रिलीज़ किया था, या शायद उसके पहले गाया होगा, लेकिन 1992 में ये गाना जो है बाहर आया। और 1995 में T Series के गुलशन कुमार साहब ने एक बहुत ही घटिया फिल्म बनाई थी, बेवफा सनम, और उसमें अपने भाई कृष्ण कुमार को न जाने कितनी बार उन्होंने, अ, लॉन्च किया। उस फिल्म में इस गाने को रखा गया। और इस घटिया फिल्म का कहीं भी अगर आज जिक्र होता है तो वो इसी गाने की वजह से होता है, जो गाना इसमें रखा गया। सोनू निगम उस वक्त एक, अ, लगभग एक स्ट्रगलर थे, अपना पैर वो जमाने की कोशिश कर रहे थे। वो मोहम्मद रफ़ी के कवर सॉन्ग्स गाते थे और उनसे ये गाना गवा। सोनू निगम इस गाने के ओरिजिनल क्रिएटर नहीं है, निखिल विनय इस गाने के ओरिजिनल क्रिएटर नहीं है, T Series का ये गाना नहीं है, ये Ataaullah Khan का गाना है। पूरा क्रेडिट जो है वो इस गाने का Ataaullah Khan को जाना चाहिए। T Series ने जब इस पर फिल्म बनाई, फिल्म में अपना, अ, गाना, ये गाना रखा। ये पूरे, पूरी फ़िल्म ही जो है वो इस गाने का जो थीम है, इस गाने का जो मूड है, उसी के ऊपर वो पूरी फ़िल्म बनी थी। इसके बावजूद Ataaullah Khan को क्रेडिट नहीं दिया। आज भी हम यूट्यूब में इसका वीडियो देखेंगे तो उसमें Ataaullah Khan को कोई क्रेडिट नहीं दिया गया है। मेरे ख्याल से शायद जो ओरिजिनल लिरिसिस्ट्स है इस गाने के, उनको क्रेडिट कहीं दिया गया है, लेकिन खान साहब को कोई क्रेडिट इसमें नहीं दिया गया है। और इस गाने के ऊपर देखिए आज तक T Series का जो है कारोबार चल रहा है, इतना ज़बरदस्त ये गाना है और इसकी पूरी क्रेडिट उठा के जो है लोगों ने सोनू निगम को दे दिया है। सोनू निगम के खुद के पास से भी कोई इस तरह का डिस्क्लेमर नहीं आता है कि ये जो है Ataaullah Khan का गाना है, मैंने तो सिर्फ उसे दोबारा गाया है। और T Series के पास से तो कोई डिस्क्लेमर आने का सवाल ही नहीं उठता है। तो 92 और आज है 2023, यानी लगभग 30 साल, तीन दशक हो गया और तीन दशक में एक आर्टिस्ट को जो है पूरी तरह से भुला दिया गया है। अब ये पब्लिक ने नेचुरली इस आर्टिस्ट को भुलाया, ऐसा नहीं है। ये आर्टिस्ट जो है बहुत ही मशहूर आर्टिस्ट है और बहुत ही कामयाब आर्टिस्ट है। ये ये किस तरह से जो ये रीमिक्स और ये सब का जो काम चल रहा है, वर, कवर वर्जन रीमिक्स, इसके वजह से इतने बड़े आर्टिस्ट को जो है कैसे पब्लिक मेमोरी से पूरी तरह से गायब कर दिया जाता है, ये वो वाला मामला है। अगर T Series ने जब बेवफा सनम फिल्म बनाई और उसमें इस गाने को लिया, तभी Ataaullah Khan को क्रेडिट दिया होता और बाद में जहाँ जहाँ ये गाना पब्लिश हुआ हर जगह खान साहब को इसका क्रेडिट मिला होता। तो इस तरह से खान साहब पब्लिक मेमोरी में से कम्प्लीटली आउट नहीं होते। Ataaullah Khan का नाम काफ़ी लोग जानते हैं, जिनको ये पता नहीं है कि ये गाना Ataaullah Khan का है, वो भी शायद उनमें से भी कुछ लोग होंगे जो खान साहब को जानते हैं। मगर क्रेडिट जब दिया ही नहीं गया तो पता कैसे चलेगा। एक तो वो पाकिस्तान के आर्टिस्ट है, वो इंडिया के आर्टिस्ट है ही नहीं, तो जो एक्सपोजर है वो भी कम है और रिसेंट के नहीं है वो आर्टिस्ट, उनका जो पीक टाइम है वो गुजर चुका है। तो अगर क्रेडिट नहीं दिया जाएगा तो ये पता कैसे चलेगा। तो आर्टिस्ट के साथ जो ये नाइंसाफ़ी है, ये बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी है और ये कम्प्लीटली अवॉइडेबल है, और लेकिन इसको किया नहीं जा रहा। तो that makes it criminal कि आप इस तरह से जो है आर्टिस्ट का पूरा क्रेडिट ले रहे हो कम्प्लीटली और उसको पब्लिक मेमोरी में से पूरी तरह से आउट कर दे रहे हो। आज कोई भी जो है, मैंने इतने रिव्यूज़ इसके देखे और इतना इसका जिक्र सुना, कहीं भी मैंने ये नहीं सुना कि कोई Ataaullah Khan का नाम ले रहा है कि Ataaullah Khan साहब ने क्या गाना बनाया कि आज तक ये गाना जो है वो चल रहा है। और ये लोग जब दुहाई दे रहे हैं कि इस गाने का सत्यानाश हो गया यहाँ पर, तो ये लोग रोना रो रहे सोनू निगम का कि सोनू निगम ने क्या गाया था, क्या गाया था। जो ओरिजिनल सिंगर है उसकी बात ही नहीं हो रही। तो इस गाने का पूरा क्रेडिट Ataaullah Khan को जाता है, नो डाउट अबाउट it. और इस गाने का सत्यानाश करने का जो पूरा क्रेडिट है वो T Series, B प्राक और जानी को जाता है, नो डाउट अबाउट it.